दोस्तो मैं सोरोमलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं विज्ञान के 25 Most Important Question आंसर्स जो की परिक्साओं में पूछे जा सकते हैं ये कोशन दोस्तो पहले भी पूछे गए हैं तो ये वीडियो काफी important रहेगी पूरी वीडियो का end तक देखेगा और 25 में से आप लोग कितने कोशन के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना इसको कमेंट बोक्स में जरूर बतेगा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना भी अलमूनियम किस खनीज से प्राप्त किया जाता है ये आपके लिए टेस्ट कोशन रखा गया है तो फटाफट इस कोशन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बोक्स में बता दीजे शुरू करते हैं आज की वीडियो को और पहला कोशन आपके स्क्रेण पर है निमलिकित में इसे किस रंग की तरंग धेरिये सर्वदिक होती है आंसर कमेंट बोक्स में बताना है वही ठीक है तो राइट आंसर क्या रहेगा लाल रंग की तो लाल रंग की तरंग धरिया दूस्तो सरवधिक होती है तो राइट आंसर इस ओप्षन ये याद रखना है दूसरा कोशन है मलेरिया रोग का परमू कारक क्या है दूसरे कोशन का राइट आंसर क्या रहेगा दूस्तो प्लाजमोडियम यानि की option बी राइट आंसर हो जाएगा तीसरा question है Kelvin पैमाने पर जल का कवतनांग कितना होता है दोस्तो इस question का राइट आंसर हैगा 373 के यानि की तीसरे question का राइट आंसर option ए हो जाएगा question number 4 है खाना को पकाते समय सर्वदिक मातरा में नस्ट क्या होता है तो खाना को पकाते समय दोस्तो सर्वदिक मातरा में नस्ट क्या होता है तो राइट आंसर है तो राइट आंसर होते हैं दोस्तो question number 4 का राइट आंसर भी हो जाएगा ये आपको याद अखना है Queshain No.5, कि रोग के रोगथाम के लिए BCG का टीका लगाया जाता है तो इस Queshain का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तो BCG का टीका लगाया जाता है TB की रोगथाम के लिए यानि कि राइट आंसर आपशन यह हो जाएगा यह आपको यह दखना है इसको क्रेट कर ले ना वई TB हो गए आप प्यारे दोस्तो 6000 Queshain की Master PDF का ओफर जल्दी समाप्त होने वाला है यानि कि 15 अगस्त को यह ओफर समाप्त हो जाएगा बहुत पहले बता रहा हूँ इसलिए बता रहा हूँ कि फिर बाद में यह ना सुनने को मिलेगी सर आपने बताया नहीं था समय कम था यह और वो बहुत सारी चीज़े देखें Master PDF आप सभी के पास जरूर होनी चाहिए आप इसको ले सकते हैं यह ओफर कभी दुबारा नहीं आएगा यह भी मैं बता देता हूँ डिस्क्रिप्शन बोक्स में Master PDF का लिंक है वहाँ से पर्चेज कर सकते हैं या फिर वोट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी आप इस PDF को पराप्त कर सकते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक सेर कर देना और चटा कोशन क्या कह रहा है दोस्तो एड़वर्ड जेनर निमलिखित में से किस रोग से संबंदित है दोस्तो इस कोशन का राइट आंसर कह रहेगा राइट आंसर इस जे चक यानि कि ऑप्शन डी राइट आंसर हैगा चटे कोशन का सहीवत है सात्वा कोशन है जब कोई बहारी परदार मानव रुदिर परणाली में परविसिस्ट होता है तो परतिक रिया कौन प्रारम करता है तो राइट आंसर क्या रहेगा तो डबलू बी से यानि कि वाइट बलर सेल्स तो राइट आंसर ओप्शन यह हो जाएगा वई तवचा का रंग किसके कारण होता है तवचा का रंग दोस्तो सबका लग लग होता है ठीक है तो यह किसके कारण से होता है तो राइट आंसर इस मेलनिन के कारण यानि की आठवे कोशन का राइट आंसर D हो जाएगा कोशन नमबर 9 है मलेरिया रोग में सरीर का कौन सा अंग परभावित होता है मलेरिया रोग में सरीर का कौन सा अंग परभावित होता है दोस्तों नोवे कोशन का राइट आंसर क्या रहेगा पली हाँ यानि कि ऑप्षन यह राइट आंसर हो जाएगा गई देखें दसवा कोशन है सूर्य के परकास में किस रंग का परकिरन सबसे अधिक होता है अगर आपको यह सेशन अच्छा लगता है दोस्तों तो प्लीज लाइक जरूर कर दिया करें दोपेर में दो बजे यह वीडियो अलग-अलग टोपिक पर रेगुलर आती है इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी सेयर कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं साइंस की सारी वीडियो देखना या फिर कोई से सब्जेक्ट की सारी वीडियो Aал तो आप यूटूब पर इस प्रकार से सर्च करेगा Only Top Study Science Playlist only Top Study Story Playlist इस तरीके से कुछ भी सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा या फिर description box में link दिये गए होंगे playlist के वहाँ से check कर सकते हैं दसवे question का दोस्तो right answer क्या रहेगा तो right answer is bangni ठीक है सुर्य के परकास में किस रंग का परकिरन सबस्यादिक होता है bangni रंग का दोस्तो यानि कि C right answer हो जाएगा 11 question है यांतरीक उर्जा को विदूत उर्जा में बदलता है तो right answer is दोस्तो विदूत मोटा यानि कि A right answer हो जाएगा 12 question है किस अमल का उपयोग सीसा संचालक बैटरी में किया जाता है 12 question का right answer is sulfuric अमल यानि कि 12 question का right answer option है हो जाएगा यह आपको या दखता है 13 question है कौन सी gas चांदी की सतय में काला कर देती है कौन सी gas चांदी की सतय में दोस्तो काला कर देती है तो right answer is ozone यानि कि तेरवे question का right answer option ए हो जाएगा question number 14 है accurate gas की खोज किस ने की थि accurate gast की खोज किस ने की थि दोस्तो microarts 14 का right answer is réféमजे ने की थी 14 का right answer दोस्तों D हो जाएगा ये आपको याद दखना है Question number 15 है capsule का आवरण किसका बना होता है दोस्तो capsule का आवरण किसका बना होता है तो right answer क्या रहेगा 15 question का right answer रहेगा Starge का बना होता है 15 question का right answer C हो जाएगा 16 question है मानव सरीर में सबसे मजबूत हड़ी कोन सी होती है मानव सरीर में सबसे मजबूत हड़ी दोस्तों कोन सी होती है जबडे की हड़ी 16 question का right answer D हो जाएगा सतरवा question है निम्न में से दूद में कोन सा अमल पाया जाता है निर्ण में से दूद में दोस्तों कौन सा मल पाया जाता है तो सतरवे कोशन का राइट आंसर इस लेक्टिक अम्ल सतरवे कोशन का राइट आंसर ओप्षन ए हो जाएगा अठारवा कोशन है पानी का भारीपन किस विले के कारण होता है पानी का भारीपन दोस्तों किस विले के कारण होता है तो राइट आंसर इस सोडियम के कारण तो राइट आंसर ओप्षन ए हो जाएगा दोस्तों नमक का पी एच मान कितना होता है देखें नमक का पी एच मान दोस्तों कितना होता है तो राइट आंसर इस सेवन यानि कि option A right answer हो जाएगा 20-वा question है हर्द्य में विकार का पता लगाने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है तो 20-वे question का right answer क्या रहेगा हर्द्य में विकार का पता लगाने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है ECG का यानि कि D right answer है दोस्तों 20 वे कोशन का सही उत्तर ये भी नोट कर लेगा है 21 वा कोशन है आसवों यानि की टियर्स में कौन सा प्रदार्थ गुला होता है तो राइट आंसर इस सामान्य नमक यानि की ओप्शन ए राइट आंसर लेगा 22 वा कोशन है प्लास्टर वो पेरिस प्राप्त किया जाता है तो राइट आंसर हैगा जिपसम से यानि की बी राइट आंसर हो जाएगा 22 वे कोशन का सही उत्तर 23 वा कोशन है चमगादड अंदेरे में भी उड़ सकते हैं क्योंकि उन्हें सायता प्राप्त होती है 23 वे कोशन का राइट आंसर हैगा अल्टरा सोनिक वेव से यानि की बी राइट आंसर हो जाएगा 24 वा कोशन है अलमूनियम किस खनीज से प्राप्त किया जाता है अल्मूनियम मेरे प्यारे दोस्तों किस खनीज से प्राप्त किया जाता है तो राइट आंसर इस बोक साइट से यानि कि ऑप्शन सी राइट आंसर हैगा चोबिसवे कोश्चन का सहीटता है 25 कोश्चन है मैक नंबर संबंदित है तो मैक नंबर दोस्तों संबंदित है हवाई जाज की गति से यानि कि 25 कोश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा अब सबसे पहले आप लोग बताएंगे कि 25 में से आप लोगोंने कितने कोश्चन की आंसर सही किये है पिर उसके बाद बताएगा कि मलेरिया रोग का परमुक कारक क्या है यह आपके लिए टेस्ट कोश्चन रखा गया इस वीडियो में और अभी इसी वीडियो में हमने इस कोश्चन को कवर भी किया था मैं आसा करता हूं कि 100% इस कोश्चन का अंसर कमेट बोक्स में जरूर बताएंगे ओनली टॉप स्टडी आप डाउनलोड नहीं किया तो आप डाउनलोड कर लिजे फाइव स्टार की रेटिंग भी जरू करिएगा उसके बाद मैं आपको यहां से डेली करेंट फिर की पीड है दोस्तों ये 500 रुपी की पीडियप है अभी ओफर चल रहा है 15 अगस तक दोस्तों इस ओफर में ये पीडियप आपको 150 रुपे में मिल जाएगी लाइप टांव आपके पास रहेगी आप कभी भी पड़ सकते हैं इस पीडियप और इस पीडियप में आपको सारी सब्ज से ससता कुछ नहीं हो सकता पूरी लाइफ टायम के लिए डेडी बूक्स में लिंक है वहाँ पर कलिक करके पेमेंट करके ले सकते हैं यह वोटसअप नमबर दिया है इस नंबर पर मैसेज करके भी आप ले सकते हैं वीडियो पसंद आईए तो लाइक करिए शेयर करें दोस्तों के साथ में चैल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन कौन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिसना हो थेंक्यू सो मच एवर्यों टेकर ख्याले कर दो